नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. बहुत बार हम ये कहते हुए सुनते हैं कि सफलता ही नहीं मिल पा रही। दो लोग मेहनत तो बराबर करते हैं, पर एक ज़िंदगी में बहुत सफल हो जाता है और दूसरा बहुत तंगी में जीता है। आखिर सोई हुई किस्मत को जगाने के राज क्या हैं? आज हम आपको नींबू के प्रयोग बताएँगे, क्योंकि तंत्र शास्त्र में नींबू के कुछ ऐसे चमत्कारिक प्रयोग हैं जो आपके सफलता के द्वार को खोल सकता है। आज हम आपको दो तीन प्रयोग बताएँगे, आप अपनी सुविधा के अनुसार प्रयोग कीजिएगा। नंबर वन, देखिए, अगर आप व्यापारी हैं, आप मेहनत करने के बाद भी आपका व्यापार नहीं चलता, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन एक पीले रंग का सुंदर सा नींबू ले लें। अब इसको लेकर दुकान या ऑफिस जहां भी आप काम करते हैं, दीवार जो चार तरफ दीवार होता है ना, चारों तरफ आप नींबू को टच कीजिए। अब इस नींबू को लेकर उसके चार टुकड़े करें और चौराहे पर खड़े हो जाए। अगर चौराहा नहीं है तो कहीं भी सुनसान साइड में स्थान में खड़े हो जाएं। आपका फेस पूरब साइड होगा और चारों टुकड़े को एक एक करके चारों दिशा में फेंक दें, यानी अपने सामने, पीछे, दाएं बाएं, और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। आपका व्यापार में अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वो समाप्त हो जाएगा। भाग्य को चमकाने के लिए एक छोटा सा नींबू का प्रयोग किया जाता है। कई बार क्या होता है, मानसिक टेंशन बहुत होता है, आप लाख प्रयास कर लो पर तरक्की नहीं कर पाते, तो किस्मत को चमकाने के लिए, किस्मत जो सोई हुई है उसको जगाने के लिए आप एक नींबू ले, पीले रंग का नींबू लीजिएगा। अब इस नींबू को अपने ऊपर से बाएं हाथ में लेकर सात बार उल्टा वार लें, उसके दो टुकड़े करें, एक टुकड़ा दाहिने हाथ में रखें, एक बाएं हाथ में। अब घर से बाहर निकले, ये प्रयोग कभी भी आप सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग कर लीजिएगा। दाहिने हाथ का टुकड़ा बाएं तरफ फेंक दें और बाएं हाथ का टुकड़ा दाहिने तरफ फेंक दें और बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। आपका बिगड़ा हुआ काम बनने लगेगा, सोए हुए भाग्य चमक जाएंगे। अगर आपके घर में कोई बीमार है, बहुत बीमार रहते हैं, एक नींबू उनको रात में सिरहाने तकिए के नीचे रख दें। अगले दिन सुबह इस नींबू को उठाकर चाकू से दो टुकड़ा काट लें और काटने के बाद पहले तो उठाकर आपको घर से बाहर निकलना है काटकर, और कहीं भी आप सुनसान या साइड स्थान पे खड़े हो जाएं। दाहिने हाथ का टुकड़ा बाएं साइड, बाएं हाथ का टुकड़ा दाहिने साइड फेंक के बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। उनके स्वास्थ्य की समस्या दूर हो जाएगी। एक छोटा सा प्रयोग जो आपके जीवन के खुशियों को बढ़ाएगा। देखिए, अगर आपको लगता है घर परिवार में निगेटिविटी बहुत हो गई है, हमेशा बेवजह उलझने हैं, बेवजह टेंशन है, एक दूसरे से पटती नहीं, बनती नहीं, आप परेशान हैं, तब एक काम करें, एक ग्लास में, कांच के ग्लास में पानी ले लें, उसमें एक चम्मच नमक डाल दें और एक नींबू, हरा हो या पीला हो मायने नहीं रखता, एक नींबू डाल दें, पूरा समूचा नींबू। इसको एक सप्ताह तक रहने दें। एक सप्ताह के बाद किसी गंदे नाले में फेंक दीजिएगा और फिर से आप यही प्रयोग करें, देखिएगा कैसे खुशियाँ आती है। धन्यवाद।